अध्याय एक आदतों का फंदा आदते कैसे विक्सित होती हैं। सन 1993 की शरद रितु में अमेरिका के एक सेनेडियागो शहर की एक प्रयुक शाला में एक व्यक्ति की किसी से भेट करने पहुचा। यह वही व्यक्ति था जो आदतों के बारे में आज हमारी समझ को बदलने वाला था। वहे नीले रंकी कमीच पहने हुए था। छे फुट लंबा बुजुरक रक्ति था। उसके सफेद बाल इतने घने थे कि किसी महाविद्याले की समारों में सबके मन में एर्शया पैदा कर दें। कठिया की समस्या के कारण वहे जरा लंगडाता था। अपनी पत्नी का हाथ पकड़कर वहे उस प्रयुक शाला के हॉल में धीमी गती से चल रहा था। मानो उसे पता ना हो कि आगे क्या होने वाला है। लगबक एक वर्ष पहले की बात है यूजिन पॉली उर्फ एपी लौस एंजलिश शहर में समुद्र तट पर बसे प्लाया देलरे में अपने घर पर था। रात का भूजन बनाते समय उसकी पत्नी ने उसे बताया कि उनका बेटा माइकल उनसे मिलने आ रहा है। कौन माइकल यूजिन ने प्रशन किया। तुम्हारा बेटा जिसे हमने पाल पोस कर बढ़ा किया है। उसकी पत्नी ने बेवरली ने हैरान होकर कहा। पर इसके वाबजुद यूजिन ने दृष्टी के बारे में फिर वही सवाल किया। माइकल कौन है। इसके अगले ही दिन यूजिन के पेट में एंठन पड़ी और वह दर्द से छट पटाने लगे। उसे उल्टियां भी होने लगी। अगले 24 घंटों में वह इतना कमजोर हो गई कि बेवरली घबरा कर उसे अस्पताल ले गई। उस समय यूजिन को 105 डिगरी बुखार था और अस्पताल में उसका विस्तर पसीने से लटफत हो गया था। वह बहोश हो गया। जब उसे होश आया तो वह इतना आक्रमक हो चुका था कि जब भी कोई नर्स उसके हाथ में सलाइन लगाने आती तो वह उसे धका देकर चिला किया। इसके बावजूद डॉक्टर ने उसकी कमर से रीड के जोड में एक लंबी सुए डाल कर उसके मस्तिश्क तरव की कुछ पूंदे हासिल की ताकि उसकी चांच की जा सके। मस्तिश्क मेरू दर्व निकालते समय ही डॉक्टरों को ऐसास हो गया कि कुछ तो गड़बड है। दरसल मस्तिश्क और रीड की नसों के आसपास फैला यह दर्व संक्रमण एवं छती से बचाने का काम करता था। एक स्वस्त इंसान में यह दर्व बिल्कुल साफ होता है और सुई में रेशम सा भैता हुआ आता है लेकिन यूजिन के मेरू दंड में प्रयाप नमूनों का मटमेला था और सुई में धीरे धीरे ऐसे टपक रहा था मानों बालू के शूश्म करणों में भरा हुआ हो। जांच के परिडाम आने पर यूजिन के डॉक्टरों को उसकी बिमारी का सुई में बिमारी का कानण पता चला। यूजिन के मस्तिश्क में जुअड था उसे यह बिमारी अपेक्शाकरत कम खतनाक माने जाने वाले एक वाइरस की चपेट में आने से हुई थी जो मूँ के चाले बुखार के चाले और तवचों के संक्रमकर्ण जैसी समस्याइं पैदा करता है। लेकिन कुछ दुल्लव परिस्थितियों में यह वाइरस इनसान के मस्तिश्क में प्रवेश कर जाता है। जिससे उस इनसान के विचारों और सपनों से संबंदे कोमल हिस्सों का नश्ट कर देता है। जिससे कोई लोग आत्मा का निवास थान भी मानते हैं। इससे गहरी च्छती पहुचती है। यूजिन के डॉक्टरों ने बेवरली को बताया कि यूजिन के दिमाग को जो च्छती पहुची है उसे ठीक करने का कोई उपाय नहीं है। लेकिन इस वाइरस को और अधिक फैलाने से रोपने के लिए वे यूजिन को एंटी वाइरस की एक पड़ खुराग दे सकते हैं। यह एंटी वाइरस देने के बाद यूजिन कोमा में चला गया। और कुछ तिनों तक मौत से जूचता रहा। लेकिन धीरे धीरे दवाओं ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया और आखिरकार उसका मस्तिश्क जोर ठीक हो गया। वह कोमा से बाहर भी आ गया। हाला कि यूजिन का जीवन तो बच गया लेकिन वह बहुत कमजोर हो गया। उसे कुछ निगलने में भी तकलीफ हो रही थी। कोशिश करने के बाद भी वह एक पूरा वाक्या तक नहीं बोल पा रहा था। कभी कभी तो वह अचानक ऐसे हाफने लगता म पानों कुछ छणों के लिए सांस लेना ही भूल गया हूँ। कुछ ही दिनों में यूजिन का स्वास्ते बहतर होने लगा। डॉक्टरों ने एक बार फिर उसकी जांच की। इसी जांच के परिणाम देखकर डॉक्टर हैरान थे। क्योंकि यूजिन का तंत्रिक तंतर या सहजता से कर सकता था और अवाज वरोशनी आदी के परती सही प्रतिक्रिया दे रहा था। हाला कि उसके मस्तिश्क की जांच के परिणाम चिंता जनक थे। स्कैनिंग रिपोर्ट में डॉक्टरों को उसके मस्तिश्क के बीचों बीच एक धब्बा नजर आया। दरसल इंस कर लिया था। हो सकता है कि यूजीन पहले जैसा ना रहे। एक डॉक्टर ने उसकी पत्नी बेवरली को सावधान किया। और यह भी संभव है कि तुम अपने पती को खो दो। यूजीन को अस्पताल के दूसरे हिस्से में ले जाया गया। पहला सप्ता समाप्त होने तक व उगले सप्ता वह समान्य रूप से बाते भी करने लगा और खाने में नमक वा जेल और वगरा मांगने लगा। इसके साथ ही वह टीवी के चैनल बदल बदल कर नीरस्त आरावाहि को के बारे में शिकायते भी करने लगा। पांच सप्ता बाद यूजीन को अस्पताल से उस वक्त यूजिन अराम से चलने फिरने लगा था और साथ ही नरसु को बिन मांगी सलहा भी देने लगा था जैसे सब्ता की अंत की छुटी बिताने के लिए वहें उन्हें कहां जाना चाहिए आदी मैंने पहली बार इस बिमारी से ग्रस्त किसी मरीज को स्वस्थ होते हुए देखा है मैं तुम्हें कोई जूटी उमीर नहीं मानना चाहता लेकिन यह वाकई अद्बुद है जूजिन के डॉक्टरों ने बेवरली से कहा लेकिन बेवरली की चिंता खतम नहीं हुई कुछ असामानिया बदलाव आ गए है जैसे यूजिन सकता के दिन भूल जाता था बार बार बताने के बावजूद भी वह अपने डॉक्टरों और नर्सों के नाम याद नहीं रख पाता था एक दिन जब डॉक्टर यूजिन के हालचाल पुछने के बाद उसके कम्ब्रे से बाहर निकल गया तो यूजिन ने अपनी पत्मी बैगरली से पूछा ये लोग मुझसे ऐसे सवाल क्यों पूछते रहते हैं घर वापस लोटने के बाद भी यूजिन में कई बदलाव नजर आए उसे अपने मित्र याद नहीं थे लोगों से बात करते करते वे अचानक सब भूल जाता था कई बार सुबा सुबा नेंद खुलते ही वे सीधे रसोई में चला जाता और अपने लिए अंडे और बेकन पका कर खा लेता फिर अपने कम्ब्रे में लोटकर वापस बिस्तर पर लेट जाता और रेडियो सुनने लगता फिर चालिस मिनट बाद ही वे दुबारा ये सब दोहराता उठकर अपने लिए अंडे और बेकन पकाता उसे खा कर वापस बिस्तर पर लेट जाता और रेडियो सुनने लगता कुछ ही देर बाद एक बार फिर वह यही सब दोरा था उसके इस अजीव वेवार से घपराकर बैवरली ने तुरंत विशेशक्यों से संपर्क किया इन विशेशक्यों में सैनी डियागो की कैलिफॉर्निया विश्व विद्याले की एक शोध करता भी शामिल थे वे उन दिनों यादास्त खोने के कानण पर शोध कर रहे थे एक दिन यूजीन और बेवरली विश्व विद्याले परिसर पहुच गए वे एक दूसरे के हाथ थामे मुख्य हाल के पार करते हुए आगे बढ़े उन्हें एक परिक्षन कक्ष में बैठने के लिए कहा गया यूजीन वहां बैठी एक युफ्ती से बात करने लगा जो कंप्यूटर पर काम कर रही थी यूजीन ने कंप्यूटर की और इशारा करते हुए कहा कि मेरी जवानी के दिनों में इस मशीन का आकार इस कमरे से भी बड़ा होता था और इसे रखने के लिए 6-6 फुट के कई रैकों की जुरत पड़ती थी मैंने इलेक्ट्रोनिक्स के छेतर में कई साल काम किया है और अब इस मशीन को इतने छोटे अकार में देखना सचमुच आश्चर्रे जनक है यह यूपती यूजीन पर ध्यान दिये बगएर कंप्यूटर पर काम करती रही अचानक यूजीन के चेहरे पर मुस्तान आ गई यह सारे प्रिंटिड सौटकिट्स, डायोड्स और ट्रियोड्स यह कितने अद्बुद हैं जब मैं इलेक्ट्रोनिक्स के छेतर में सक्रिया था उस समय इन्हें रखने के लिए भी 6-6 फूट के कई रहकों की जूरत पड़ती थी तब ही एक विज्ञानिक ने कमरे में प्रवेश किया उसने अपना परिचे दिया और यूजीन से उसकी उम्र पूछी मेरी उम्र 69 या 60 होगी शायद यूजीन ने उतर दिया जबकि असल में उसकी उम्र 71 साल थी यह विज्ञानिक कम्प्यूटर पर कुछ टाइप करने लगा यूजीन ने मुस्कुराते हुए एक बार फिर कहा यह सच मुछ अद्बुद है जानते हो जब मैं इलक्ट्रोनिक्स में था तब इस मशीन को 6-6 फूट के कई रैकों में रखा जाता था यह विज्ञानिक थे 52 वर्षिय लेरी स्क्वायर वे पेशे से एक प्रोफेसर थे जो पिछले तीन दश्कों से याददास्ट से संबंधित तंतूर की रख्चना का अध्यन कर रहे थे उनका अध्यन मुख्या रूप से इस बात पर केंद्रित था की इनसान के मस्तिश्क में घटनाओं का भंडार कैसे होता है वे इसके विज्ञे शग्य थे यूजीन की इस बिमारी के कानण के दुआर खुलने वाले थे अभी तक आदतों के बारे में हमारी जो भी जानकारी या समझ थी वह इनी शूद करताओं के अनेकों अधियनों से बनी थी स्क्वायर के प्रयोगों के सामने आया कि जो इनसान अपनी उम्र और ऐसी ही अनेक असामन ने बातों को याद नहीं रख सकता उसके अंदर भी आश्चे जनरक रूप से जटिल आदते विक्सित होती रहती हैं फिर आपको ऐसास होता है कि हर इनसान रोजमर्रा के जीवन बिताने के लिए समान तंत्रिका प्रक्रिया पर ही निर्पर होता है सक्वाइर और अन्यशोद करताओं के अध्यनों से अवचेतन मन की कारेप्रणाली की समझने में काफी सहयता मिलती है इस कारेप्रणाली का प्रभाव हमारी रोजमर्रा के ऐसे अंगिनत चुनाओं पर पड़ता है जो हमें तार्किक तोप लगते हैं पर वास्तब में मारी उन तीव इच्छाओं से प्रभावित होते हैं जिनसे हम करीब करीब अंजान होते हैं स्क्वायर ने यूजिन से मुलाकात करने से पहले कई हफ्तों तक उसके दिमाग के स्कैंस का अधियन किया था इनी स्कैंस से स्पष्ट हुआ की वायरस का सारा प्रभाव यूजिन के दिमाग के मध्य भाग के 5 cm के एक सीमे छेतर में हुआ है इस वायरस में उनके दिमाग के मध्यवर्ती हिच्छा को पूरी तरह नश्ट कर दिया था वग्यानिकों का मानना था कि तंतूओं का यह छोटा सा संग सभी प्रकार के संग्यनात्मक कार्य जैसे अतीत याद रखना भावनाव पन नियंत्रण रखना आधि करता है पर स्क्वायर यूजीन के दिमाग पर हुए इस बिना शक्री प्रभाव से शकित नहीं थे वे जानते थे कि इस प्रकार का वायरस तंतूओं का अत्यंक्त करूर और सुनिश्चित तरीके से नश्ट करता है स्क्वायर को बस एक ही बात से हरानी थी कि एक अन्या व्यक्ती के स्कैन्स यूजीन के स्कैन्स से होबहू मिलते थे हैंड्री मलयोन, हम का उधारण तेश वर्स पहले जब स्क्वायर म.I.T. से पीचडी कर रहे थे तब उन्होंने एक समू के साथ मिलकर डॉक्टरी इतिहास के सबसे मशूर मरीज H.M. का अधियन किया था H.M. का अस्ती नाम हेंड्री मलोरजन था जब H.M. साथ साल का था तो साइकल से गिरने के कारण उसके सिर पर घहरी चोट आई थी इसके कुछ ही समय बाद उसे दौरे पढ़ने लगे जिससे वह बेहोश हो जाता था सूला साल की उम्र में उसे इतना गभीर दौरा आया कि इसका असर उसके पूरे दिमाग पर हुआ इसके बाद वह दिन में दस से भी जादा बार बेहोश होने लगा 27 वर्ष का होने तक एच्चम पूरी तरह हताश हो चुका था दौरों को कम करने की दवा का उस पर जादा असर नहीं हो रहा था वह होश्यार तो था लेकिन अपनी स्थिती के कारणर किसी भी नौकरी पर तिक नहीं पाता था वह अपने माता पिता के साथ उन्हीं के घरों में रहता था एच्चम एक असामान्य जीवन जीनना चाता था इसलिए उसने एक ऐसे डॉक्टर की मदद ली जिसके अंदर नए प्रयोग करने की गहरी जिग्यासा थी और वह इलाज में गलती करने से डरता नहीं था तब तब विभेन अध्यनों से यह पता लग चुगा था कि दिमाग के एक ऐसे हिस्से हिपोकेंपस का संबंध दौरे पढ़ने से होता है जब डौक्टर ने हम के दिमाग का ऑपरेशन कर उसके दिमाग के सामने की हिस्से को ठाकर एक छोटी नली द्वारा हिपोकेंपस और उसके आसपास फैले तंतुगों का बाहर खीचने में परस्ताव दिया तो हम तुरन सहमत हो गया 1953 में हम का ऑपरेशन हुआ ऑपरेशन के बाद वह जैसे जैसे स्वस्त होता गया उसके दौरे में भी कम होते गए लेकिन उसके साथ ही यह भी सामने आई कि हम का दिमाग मालिक रूप से परिवर्दित हो चुपा था हम अपना नाम जानता था और उसे यह भी याद था कि उसकी मा आईलेंड से थी उस 1929 में शियर मार्किट का ध्वस्त होना और दुत्य विश्वयुद में फ्रांस के नौर्मंडी पर हुआ आक्रमण भी याद था लेकिन वह इसके बाद के लगबग एक दशक की सारी यादे अनुभव, संगर्स, सब कुछ भूल चुका था जब हम की याद था की जाच करने के लिए एक डॉक्टर ने उसे अंको की एक सूची और ताश खेल कर दिखाया तो उसे समझा गया कि एक्चन किसी भी नई जानकारी को 20 सिकंड से जादा याद नहीं रख सकता एक्चन के ओपरेशन से लेकर संद 2008 में उसकी मृत्तिव तक उसके लिए हर मनुश्य, हर गीत, हर कमरा, हर चीज पूरी तरह एक नया अनुभाव था उसका दिमाग समय के किसी भी बिंदू पर अटक गया था वे हर दिन इस बात पर आश्चार करता था कि काले रंग से छोटे काले रंगे छोटे से आयताकार डिब्बे जैसे रिमोट कहते हैं उसकी मदद से टीवी का चैनल बदले जा सकते हैं दिन में दरजनों बार रे डॉक्टरों और नर्सों को अपना परिचाय देता था स्क्वाइर बताते हैं कि हम के दिमाग का अधियन करना मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि दिमाग के अधियन में यादास्त एक ठोस और हुमांचक मार्ग है मैं अमेरिका के ओहियों में पला बड़ा हूँ मुझे याद है कि जब पहली कक्षा में था और हमारी टीचर हमें हम सबको मॉम की रंग बिरंगी पैंसिल जिसे क्रयोंस कहते हैं बाट रही थी मुझे जितने भी रंगों की पैंसिल मिली मैंने उन्हें कागच पर एक साथ एक जगा घिसकर यह जानने की कोशिस की कि इससे काला रंग बनेगा या नहीं मुझे यह गटना तो अच्छी तरह याद है लेकिन अपनी उस अध्यापिका का चहरा क्यों याद नहीं है मेरे दिमाग ने उसे एक याद को अन्या घटनाओं से अधिक महतु क्यों दिया स्क्वायर यह देखकर अचंबित थे की यूजीन के स्कैंस हम से कितने मिलते जुलते थे दोनों ने ही दिमाग के मध्यम भाग में अक्रोट के अकार का धबा था हम की ही तरह यूजीन की भी यादा जा चुकी थी हम और यूजीन में अंतर इसके बाद जब स्क्वायर ने यूजीन के कुछ और परिक्षन किये तो पता चला की हम और यूजीन में गहरा अंतर था जैसे की हम से मिलते ही पता चल जाता था कि वह अस्वस्थ है जबकि यूजीन समान्य बाचीत करने से लेकर कई अन्यकार्यों तक सब कुछ इतने अराम से कर लेता था कि आमतोर पर उसे देखकर उसकी अस्तिस्थिती का पता नहीं लग सकता था ऑपरेशन ने हम को इतना कमजोर बना दिया था कि उसके बाद उसे अजीवन अस्पताल में रहना पड़ा दूसरी और यूजीन अपनी पतनी के साथ अपने घर में रहता था हम किसी एक विशेफ पर लंबे समय तक बादचीत नहीं कर सकता था जबकि यूजीन हर बादचीत को चतुराई और उपगरहों या फिर मौसम जैसे विशेफ की ओल ले जाता था क्योंकि इनके बारों में वह स्वेयम लंबे समय तक बात कर सकता था क्योंकि वह एक अंतरिक्ष प्राधियाक्या कंपनी में टेकनीशियन था इसलिए उसके लिए इन विशेफ पर बात करना असान था यूजीन की परिक्षड परिक्षड की शुरुआत में स्क्वायर ने यूजीन से उसकी किशोर वस्ता के बारे में पूछा यूजीन ने मध्य कैलिफोर्निया के एक शहर के बारे में बताया जहां वह पला बड़ा साथ ही उसने मर्चेंट मरीन्स के अपने अनुभव के बारे में बताते हुए औस्ट्रिया के एक यात्रा के बारे में भी बताया उसे अपने जीवन में 1960 से पहले की लगभग सारी घटनाय याद थी इससे आगे की दशकों के बारे में पूछने पर यूजीन ने विनर मता से विशे बदलते हुए कहा कि कुछ कारणों से मुझे हाल ही की घटनाओं का याद करने में कठिनाई हो रही है यूजीन की गुधी मता का परिक्षण करने पर स्क्वाइर ने पाया की पिछले तीन दशकों के बारे में उसे कुछ भी याद नहीं है यहां तक की यूजीन में जवानी के समय की सारी आधते अभी बरकरार है इसलिए जब कभी स्क्वाइर यूजीन को पानी का गिलास देते हुए कोई विशेश जवाब देने पर विस्तार से यूजीन की प्रशंसा करते तो यूजीन उन्हें धन्यवाद देता और बदले में उनकी प्रशंसा करता जब ही कोई उसकी कमर में प्रवेश करता तो यूजीन उठकर उसे अपना परिच्चा देता और उसके हल्चा जरूर पूशता लेकिन जब यूजीन का अंको की किसी श्रंकला का या प्रयोकशाला के बाहरी गलियारों आदी का याद पर कर उसका वरणन करने को कहा गया तो डॉक्टरों को कुछ नई बाते पता चली जैसे कि यूजीन किसी भी नई जानकारी को अधिक्तम एक मिनट से ज़्यादा याद नहीं रख सकता यूजीन को जब उसके पोते-पोतियों की तस्वेरे दिखाई गई तो उसने उन्हें पहचानने से इंकार कर दिया जब सक्वायर ने यूजीन से उसकी बिमारी के बारे में पूछा तो पता चला कि उसे बिमार पढ़ने या अस्पताल में बढ़ती होने के बारे में कुछ भी याद नहीं था असल में यूजीन अपनी यादास्त खोने के बारे में कुछ नहीं जानता था उसके अनुसार ना तो उसे कोई चोट लगी थी ना ही उसने अपनी यादास्त खोई थी अन्तहा यूजीन के लिए ये कल्पना करना भी मुश्किल था कि वह असस्त है यूजीन से मिलने के कुछ महीनों बाद स्क्वायर ने उसकी यादास्त को परिखने के लिए कुछ नए प्रियो किये इस तोरान यूजीन और बेवरली लॉस एंजिलिस में समुद्र तट पर वैसे पलाया देल रे और छोड़कर अपनी बेटी के घर पर करीब सेंडियागो में रहने चटे गए यहाँ स्क्वायर कई बार चांच के लिए उनके घर आया करता था एक दिन उन्होंने यूजीन से कहा कि वे अपने घर की एक नक्षा बनाएं यूजीन ने कोशिश की और सफन नहीं हुआ तुम सुबा जागने के बाद घर के अन्या कमरों में कैसे जाते हो स्क्वायर ने यूजीन से बूचा सच कहूं तो मुझे नहीं मालूम यूजीन ने जवाब दिया स्क्वायर अपने लैप्टॉप पर यूजीन की टिपणियों के बारे में नोटिस बताने लगा इस तोरान यूजीन को ध्यान कहीं और ही चला गया वेह कमरे में यहां वहां देखने लगा फिर वेह उठकर गलियारों की ओर गया और सौचाले चला गया कुछ मिन्टों बाद शौचाले से फलश की आवाज आई और फिर नल से पानी बहने की अपनी पतलून पर हाथ पोचता यूजीन एक बार फिर सामने के कमरे में स्क्वायर के पगल में आकर बैठ गया और निश्चित होकर अगले प्रशन का अंतिजार करने लगा उस समय इस बात पर किसी ने ध्यान नहीं दिया कि जो इंसान अपने घर का नक्षय तक नहीं बना पा रहा है उसने इतनी असानी से घर का शौचाले कैसे ढूंड लिया आगे चलकर यह प्रशन इससे कई अन्य प्रशन में हमें नई अवश्कारों के ऐसे रास्ते पर ले गए जिसने आदतों की शक्ती के बारे में हमारी समझ को पूरी तरीके से बदल कर रख दिया इससे एक ऐसी विज्ञानी करांती शुरू ही जिसके चलते आज हजारों शोध करताओं ने पहली बार इस पारे में शोध कर रहे हैं कि इनसान के जीवन पर आदतों का क्या प्रभाव पड़ता है कुरसी पर बैटे यूजीन की नजर स्क्वाइर के लैप्टॉप पर पड़ी यह सचमुच अद्बुत है जब मैं इलेक्ट्रोनिक्स के छेतर में काम करता था तब इस मशीन को रखने के लिए 6-6 फुट के कई रैकों की यूरत परती थी नए घर में आने के बाद पुछ तपता तक बैवरिली रोजाना यूजीन को बाहर टेहलाने के लिए ले जाने की कोशिश करती थी डॉक्टरों ने बैवरिली को यूजीन से वेयाम करवाने की सल्हा दी इसके अलावा एक बात यह है भी थी कि जब यूजीन दिन भर ही घर पर रहता तो पूरे दिन बैवरिली से बार बार एक ही तरीके का सवाल पूछता रहता जिससे बैवरिली परिशान हो जाती थी इसलिए बैवरली, रोज, सुबा, शाम, यूजीन को टहलाने के लिए चौराहे तक ले जाती थी वे दोनों हर रोज एक साथी, उसी रास्ते से चौराहे तक पहुंचते थे डॉक्तर ने बैवरली को यूजीन पर नजर रखने के लिए कहा था उन्होंने बैवरली को आगा किया था कि अगर किसी दिन यूजीन घर से निकल कर रास्ता भूल लिख गया तो ना तो वेख खुद रास्ता ढूट पाएगा और ना किसी और से मदद ले पाएगा अचानक एक दिन सुबा सुबा कुछ ऐसा ही हुआ वेख खुद सुबा सुबा कुछ ऐसा ही हुआ दरसल उस दिन यूजीन को टहलाने लेकर जाने के लिए वेवरली तयार हो रही थी कि यूजीन अचानक घर के सामने वाले दर्वाजे से बाहर चला गया क्योंकि उस घर के एक कमरे से दूसरे कमरे में घूमने की आदत थी इसलिए कुछ देर तक वेवरली समझ ही नहीं पाई कि यूजीन घर पर नहीं है जैसे ही उसे इस पात का एसास हुआ वह दोड़ी दोड़ी घर से बहां निकली और घबराकर यूजीन को यहाँ वहाँ ढूनने लगी उसे यूजीन कहीं नजर नहीं आया वेवरली उसे पड़ोसियों के घर ढूनने लगी क्योंकि महले के सारे घर एक जैसे दिखते थे इसलिए बेवरली को शक हुआ कि वेवरली के मन में तमाम बुरे खयाल आने लगे कहीं यूजीन ट्रैफिक में फसकर किसी गाड़ी के नीचे ना आ जाए किसी के पूछने पर वेवरली का पता कैसे बताएगा यह सब सोचकर बेवरली और गवरा गई यूजीन को ढूनते ढूनते पंदरा मिनट से जादा समय हो चुका था जब यूजीन को कोई कबर नहीं मिली तो आकिरकार बेवरली पुलिस को फोन लगाने के लिए घर की ओर दोड़ी वे हड़बड़ी में दरवाजा कोल कर घर के अंदर आई और देखा कि यूजीन सामने वाले कमरे में अराम से बैटा टेवी पर हिष्टरी चैनल देख रहा है बेवरली को रोते देखकर वे हरान रह गया जब बेवरली ने यूजीन से पूछा कि तुम कहां थे तो उसने बताया कि मैं घर से बाहर कम निकला और कहां गया मुझे कुछ वियार नहीं है उस समय यूजीन यह भी समझ नहीं पा रही थी कि बेवरली नाराज क्यों है फिर बेवरली ने मेज पर पड़ा देवदार को शूंको का धेर देखा उसे याद आया कि जब यूजीन को बाहर डूंड रही थी तो ऐसा ही डेर उसने एक पड़ूसी के आंगन में भी देखा था उसने करीब आकर यूजीन के हाथों को देखा उसके हाथों पर उन शंको का चिपचिपा रस लगा हुआ था वैवरली को समझ जा गया कि यूजीन उसे छोड़कर अकेले ही टहलने गया होगा और शायद चौराहे तक टहलने के बाद वापिस आते समय ये शंको उठा लाया होगा सबसे बड़ी बात यह थी कि यूजीन शुरक्षित वापिस लौट आया था इसके बाद यूजीन रोज सुबा अकेले ही टहलने जाने लगा वैवरली उसे रोकने की कोशिश करती लेकिन ये कोशिश पिकार साबित हुई वैवरली बताती है कि मैं यूजीन को घर के अंदर रहने के लिए कहूं तब भी वै कुछ मिन्टों बाद यह बाद भूल जाता है कि कई बार तो मैंने इसे डर के उसका पीछा भी किया है कहीं वै कोना जाए लेकिन वै हर बार शुरक्षित लौट आता था कभी भी वै देवदार के शंकू तो कभी थर उठा लाता था एक बार तो वै रास्ते पर पड़ा किसी का बटवा उठा लाया और किसी तरह एक बार वै कुट्टे का पिल्ला उठा लाया पर यूजीन को कभी यान नहीं रहता था कि ये सब चीजे कहां से आई जब स्कूायर और उसके सहयाको के यूजीन के इस सहर सपाटे के बारे में पता चला तो वे सब हैरान रहे गए अब उन्हें संस्य होने लगा कि यूजीन के दिमाग में उसकी चेतन स्रिम्रिती के अलामा कुछ और भी है जो सक्रिय है उन्होंने एक नए प्रयोग का नमूना तयार कर लिया फिर स्कूायर का एक सहयाक यूजीन के घर आया और उसने यूजीन को अपने महले का नक्षा बनाने के लिए कहा यूजीन ऐसा नहीं कर पाया फिर उसने यूजीन के उस महले का एक नक्षा दिखाया और उससे अपने घर अंकित करने के लिए कहा यूजीन कुछ देर तक तो आड़ी तिर्ची लकीरे खीचता रहा फिर वह भूल गया कि उसने क्या करने के लिए कहा गया था फिर जब सहायक ने उससे पूछा कि घर में रसोई किस तरफ है मैं नहीं जानता यूजीन ने कमरे के चारो ओर देखते हुए कहा जब तुम में भूक लगती है तो तुम क्या करते हो यूजीन सहायक ने उसके सवाल को पूछा इस सवाल के जबा में यूजीन खड़ा हुआ चलकर रसोई घर तक गया और उपर की अल्मारी में रखा मुंफलियों का डबा ले आया एक अन्या सहायक यूजीन के सैर के दौरान उसके साथ गया दक्षिड कैलिफोर्निया के कभी न बदलने माली बसंत के खुश्णुमा मौसम में वे देनव बोगन वेलिया की सुगन से मैक्ती हवाओं के बीच करीब 15 मिनट तक तहलते रहे उजीन ने ज़्यादा बात्चित नहीं की कि वे पूरे आत्मिश्वास के साथ आगे बढ़कर स्क्वायर के सहायक का रास्ता दिख रहा था